पुलीस दरोगा मिलके इतना मुझे लोग टाउचर किये थे। भाग चुकी है फरार हो चुकी है और मामला यह है कि वो रह दूसरे के साथ रही है और खर्चा इन से मांग रही है और यह जेल भी खट चुके भाईया अब बताइए यह पीडी तादमी है यह आरोपी है आप खुद समझ लीजिए कि इसकी बीबी भगी है और इसको जेल भी खटना पड़ा और इसको खर्चा भी देना पड़ेगा जो दूसरे के साथ इनकी बीबी रह भी रही है क्या नाम है आपका सुनिल कुमार बिंद साधी आपकी कभ हुई थी साधी कितना साल हो गया पंदरा साल आप 15 सूलह साल हो गया पंदर्सूलह साल बच्चे कितने आपके लड़काई लड़की है कितने समय पहले आपकी भीबी आपको छोड़कर चली गई अरे 7-8 साल हो गया साथ साल किसके साध गई है सुरंडर सुरंदर कहा कहे हुँ ए परोस के मेरी अलमीजाओं उनका परोस मेरा घर वहाँ परीए पहीं पश्टित में घर आए मुरे पास में मुझे मुझे परेसान कि मुझे जेल फी गया हर चीज के रहे पर पर से था मियरा भूज का मुझे बहुत ब्लेन हो भी है उसके पर मेरे ममी फोन की मुझे पकर देने लगी तेरे घर पर पूछा ते रे तरह पूछती पूछती है तो मैं सोचता तो दोस्तियारी के लिए कोई काम होगा तो उस समत अनिल संग द्रोगा थे तो जब मैं आया था बनारस में रात रुख गया शुबै मैं नहीं गया बनारस मैं मेरे घर पे पूलीस की वाता है तो बोलता है मैं नहीं जानता हूं जब नहीं जानता है मेरे फक्कड़ हो गया फिर पर इसके बाद पैसा कोड़ी दे के थाना पूज लिया था फिर इसके बाद मेरा चलान हो गया तुरंत यहां से चलान क्यों कर दिया गया आपको यह पता चला कि आपकी वीवी उनके साथ रह रही जब भी जहां भी मैं जाता था इनका नाम बताता था पर शासन से अभी बोला सुरंदर मेरे साथ हैसा किया पर शासन मेरा कभी नहीं सुना तो इसके पहले सपा की सरकार्थी में लगी पारस मंत्री जिन्दा थे उनसे मैं फोन करवाया थाने पे तो मुझे मार पढ़ रही थी मुझे मार पढ़ रही थी पारस मंत्री मेरे से बात किये थे कि दरोगा को फोन दो कोई दरोगा पंडीत करके था ने याद और निशाद दरोगा थे उसमत Skipul के निशाद दो ने भी दरोगा थे चोटे दरोगा थे और इसके बाद फिर एक मौरिया करके सिपाही थे समतों यहां कि मैं खुद पागल हो गया था मुझे कि क्या बोलना चाहिए मैं क्या बोलता था वहां पर मुझे खुद निसमाज माता था लेते हो तुम हमकेशtv मैं कहां पर देखा नहीं बताया मुझे यहां शेंख प्रोगा उठाये थे draw Ida dov a case था एक मेरे अनिख सked उन्हीं कुए पर में यह थे भीने characterize पर आये थे मारी पिता जी को ले गए थे तो दोरोगा उनसे पूरी बात बताये थे लिकिन मुझसे नहीं बताये थे मतलब इस अफा में तुम्हें बंद करूंगा मतलब आप अपने आपकी बीबी चली गए उनके साथ उसके लिए न्याय के लिए आप ठाने पर गए और आपको जेल भी भेजा गया और आपका सोशल भी किया गया कितना दी जेल में थे तीस दिन बाद आपकी फिर बेल हुई चार पास बार मैं गया हूं और तीज दिन में जेल में और इसके बाद प्र जाया मैं शुरूंदरक बहुत समझाया उसको भी फून करके मैं समझाया कि मतलब अच्छी बात नहीं तुम जहां हो वहाई प्रमें तुम्हें मुझे क्यों परसां करते हो तो बोलने लगे यह करते हैं अब आगे देखो लोग क्या करते हैं मुझे दो हजार तेज में मालने की धंकी दिये थे इतना मुझे याद है कि 2023 में तुझे को मतलब जब एको पकड़ा था वी जातब मुझे पूरे परिवार उनकी लड़की लड़की बढ़ा पूण्यश मतलब ऋसका तो इसके बीवी थी उसके परिवाल लोग तो मैं बोला यह कैसे आप आके बैठी तुमारे घर पर तो इसके बाद उस स्वाइम खुद बोला कि मला मही रखा तो जा तू में घर पर रहेगी हो तो जब ले गया तो मुझे इतना मतलब इतना ताउचर किया इतना मतलब हर बल स मुझे तोड़ दिया कानून से जादा तोड़ा मुझे ओ मतलब खुल के नहीं आने चाहिए खाली बस कानून का सहरा लिया उसने और कानून ने आपको ही प्रतालित किया मुझे इक या पर रहते नियाव में जितना मुझे कैश्ट हुआ उतना वो लोग खुद जेल जाए अगी मुझे उसरखना भी नहीं है ऑक्यों से मेरा इतना दे नहीं पाएगी ऑपके परिवार में और कोन कोन हमकी माताजी है मेरे माता जिया फिता जी मेरे खतम हो गए अच्छा और कौन परिवार में जिन से मैं बात कर सकूं जिनको आप से पहले जिनकी साधी होई आव य जानते हैं जानते हैं जानते हैं जानते हैं वह इनकी पत्नी दूसरे के साथ चली गई हम नहीं थे जब यह गए थे तो हम नहीं थे जो बात है हम लगना उर्णाते बिजान सभा यह जितनी वह हकीकत है जो कांड हुआ उसके बात पता चला हमको बाकिर है कोई गलत बात नहीं है अभी इनको पर्षान किया जा रहा यह कह रहे हैं तो पैसे फैसे मांगेंगे कि हम जहां रह रहे हैं हमारा अधिकार उसी के साथ में हैं दूसरे से नहीं जो लेकर भगा तीन लड़कीं है दो लड़कियां की साधी हुई है बच्चे वाली है एक लड़की या दो लड़के की साधी करने वालों सब्सक्राइब लेकर भगा है एक तो घरी रहती है तो आप बता रही है कि उसकी भी भी हमेशा रोती रहती है थोड़ा सा बताएक रोती उनकी वीवी जो लेकर भगा उनकी वीवी पहले से पहले से तो पहले बीबी को लेकर साथ में आता है नहीं उसको घर पे है अच्छा और इनकी बीबी को कहा लेकर है वह अभी इधर नगोहें अब यह समत बलाक बगल है जो बलाक नहीं है उसको बाजिम है अच्छा ऐसा लग रहा कि जब उनके बच्चों की साधी बगार हो गई तो उन पचास क्यों बावन होगा इतना होएं पचास साल उमर है उनकी होगा यह देखिये यह हालात है आई आई इदर आई पाच्छा बच्चे है जब बात महिलाओं की आती है तो महिलाओं को न्याय दिलाने के लिए महिला आयोग बना है महिला विकास बंच है तमाम ऐसे संगठन है जो महिलाओं को न्याय दिलाते हैं और जब पूरुस को न्याय चाहिए तो आखिर पूरुस के लिए तो कोई ऐसा संगठन है नहीं इनकी बीबी को लेकर गया है मैं उनकी बीबी से बातचीत करूँगा क्योंकि यह लोग बता रहे कि वो बेचारी परिसान रहती है और घर से वो लेकर भगा है और कहीं है इसे बाहर इसी तरीके से रहता है आप लोग बताईएगा प्रत्क्रिया अपने जरूर दीजिए गा और मैं बातचीत करूँगा उनकी बीबी से भी जो इनकी बीबी को लेकर भगा है और ये नियाई के स्वरूप में क्या चाहते एक बार आप बताई प्रसासन से अब कैमरे के सामरे बताईए प्रसासन मुझे कोई नियाऊ नहीं दिया अभी तक मैं जैसे भी हो अच्छा खरा रहा हूं के सभी चल रहा है केस मैं लड़ रहा हूं मेरा भाई भी नहीं था मेरे पिता जी भी नहीं थे सब का नाम लिखा दिया केस चल रहा है आप लोगों के उपर क्यों मुकादमा कराया ये मालूम नहीं क्यों किया वहीं बता सकता क्यों किया उससे मतलब हो जो विचा अब हम लोग को ऐसे पुश्पत चलिए बिया और कुछ भी लोग है लोग से दादी बात सही है जो इस बता रहे हैं हाँ कहां के हैं आप आप चांची पड़ोसी हैं इनकी नहीं दर गया है तो पता तो होगा ही जो बता रहे हैं सब सही है जानकी घए थी लकिनने मालूं के कीष लिए लगिए फिलीए यह जानते हैं कि यहां से लेकिन रहते हैं के साथ उसो के साथ шवा रहे हैं की स्थी अगैरी zij करें सुन रहे थी कि कई कि इसा एगे रखेवर्यati हिसे वर अगफ लगधी नहीं डेखी साथ साल से वो दरदर भटक रहे निया के लिए सद्राशन के सामने जाते हैं थो इनको जिए बहिज दिया जाता है अब आखिर किस इनको जेल भेजा जाता है किस मामले में इनके उपर मुकदमा होता है यह तो अप्सासन प्रसासन से ही जानकारी मिलने के बाद पता चल पाएगा लेकिन आप लोग क्या कहेंगे कि बाइए पुरुस को एक मर्द को कैसे न्याय मिलेगा कौन सा आयोग है जो इनको न्याय दिलवाएगा महिलाओं को तो महिला योग है और तमाम ऐसे महिलाओं का संगठन है जो महिलाओं के हक की बात करती लेकिन आखिर इनको कौन निया दिलाएगा आप लोग प्रत्किया जरूर दीजेगा अपना कमेंड के जरीए कैमरे के पीछे सुनी लिए दो देहाती पाइबा ए जरीओ ये।